खास सरोकार।
मोदी सरकार के 9 वर्ष, भाजपा की समाज के हर वर्ग व लाभार्थी तक पहुंचाने की तैयारी, 1 माह चलेगा अभियान। nikaychunav को लेकर cmyogi ने प्रदेश की जनता से की अपील, वोट का सही इस्तेमाल करने की अपील। राज्यपाल आरिफ खान का बड़ा बयान, बोले स्वायत्तता के बिना केरल के विश्वविद्यालय सरकारी विभाग बन जाएंगे। कर्नाटक रैली में राहुल गांधी ने मोदी सरकार पर कसा तंज, बोले मोदी ने 15 लाख रुपए का वादा किया था, आए क्या। गुजरात में आम आदमी पार्टी नेता को क्राइम ब्रांच ने पकड़ा, बीजेपी नेताओं पर दिया था अपमानजनक बयान। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime tv. वक्त हो गया है uttarpradesh की बड़ी खबरों का। nikaychunav को लेकर cmyogi ने प्रदेश की जनता से अपील की है। उन्होंने जनता से वोट का सही इस्तेमाल करने की अपील की है। आइए आपको सुनाते हैं और क्या कुछ कहा cmyogi ने।
uttarpradesh के मेरे मतदाता भाइयों बहनों, अब एक बड़े निर्णय का समय आ गया है। मुझे कोई चिंता है तो केवल एक, जिन दंगाइयों और पेशेवर अपराधियों पर प्रदेश में अंकुश लगा है, वे सब अब फिर से मचल रहे हैं। वे बार बार धमकी दे रहे हैं कि जरा आने दो हमारी सरकार। सावधान रहिए, आप चूके तो न केवल 5 साल की मेहनत पर पानी फिर जाएगा, बल्कि uttarpradesh को इस बार कश्मीर, बंगाल और केरल बनते देर भी नहीं लगेगी। आपका वोट आने वाले 5 वर्षों की हमारी तपस्या के लिए आपका आशीर्वाद हो, और इससे भी बढ़कर यह वोट आने वाले समय में आपके और आपके परिवार के भयमुक्त जीवन की गारंटी भी बने। जय जय श्री राम।
फरीदाबाद की राजीव कॉलोनी में एक घर के अंदर मंडप सज कर तैयार हो चुका था, जबकि दूल्हा भी सेहरा बांधकर बारात के साथ दुल्हनिया को लेने उसके घर पहुंच चुका था।
लेकिन जैसे ही दुल्हन और दूल्हे के साथ फेरे होते, इसी बीच मुख्यमंत्री उड़न दस्ते ने अपनी दस्तक दे दी और CWC की टीम के साथ इस शादी को पहुंचकर रुकवा दिया। बताया जा रहा है कि जिस लड़की की शादी की जा रही थी वो लड़की नाबालिग है। पुलिस ने दूल्हे, पीड़ित और एक महिला को हिरासत में लेकर मामला दर्ज कर लिया है और आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
इसमें हमारे पास मुख्यमंत्री उड़न दस्ता फरीदाबाद को जो CWC है, चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के सुनील जी हैं और रेणुका जी हैं, उनकी तरफ से एक सूचना आई थी और नव प्रयास जो संस्था है उनकी तरफ से कि इस तरह का एक बच्चियों की शादी का काम हो रहा है। तो तब ये था कि भाई कोई डमी ग्राहक या डमी लड़की तैयार करके आप कराओ तो पता चलेगा वास्तव में ये है। तो इन्होंने एक डमी लड़की भेजी गई जो बिल्कुल छोटी 14 साल की थी। इन्होंने एक 25 साल के लड़के से उसकी शादी तय करके और आज इनको बुला लिया। इस आधार पर जब हमने आज रेड की तो वहाँ पे वो शादी होती मिली थी और जो पंडित थे वो उनसे जब पूछताछ हुई तो उन्होंने बताया था कि मेरे को बुलाया था, मैंने मना किया था, तारा डूबा हुआ नहीं होगी, तो इनका नहीं जल्दी है जी आ जाओ।
यह है कि हमारे यहाँ NGO है नव प्रयास सेवा संगठन, उनके कुछ सदस्य परसों मेरे से आके मिले थे कि भाई एक राजीव कॉलोनी के अंदर आशा नाम की महिला है जो कि बच्चियों का खरीद फरोख्त का काम करती है, कम उम्र की बच्चियों को ज़्यादा उम्र के आदमियों के हाथ बेच देती है। और हमने उसके बारे में अधिकारियों से बात करी तो फिर ये निश्चित हुआ कि उसे रंगे हाथ पकड़ा जाए। तो हमने एक डमी बच्ची तैयार करी 16 वर्ष की और आज उसे रंगे हाथ हमने मंडप में पकड़ लिया।
तो कैसे पकड़ा है, क्या हुआ?
तो दरअसल क्या उस महिला ने पंडित, ब्यूटी पार्लर और जो ज़रूरी शादी के लिए जो लोग होते हैं वो सारे उसने हायर कर रखे हैं।
हम्म।
लगभग सारी शादियों में वही लोग शामिल होते हैं।
अच्छा, ये गिरोह था पूरा।
हाँ, वो।
औरैया जिले में जनसुनवाई के दौरान एक दिव्यांग भाई बहन शिकायत लेकर पुलिस अधीक्षक के पास पहुंचे, जहां पुलिस अधीक्षक ने शिकायत को सुनकर निस्तारण के लिए संबंधित थाने में आदेश के साथ साथ दिव्यांग फरियादी के अनुरोध पर उन्हें सरकारी गाड़ी से घर तक छुड़वाया, जिसका वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। दिव्यांग भाई बहन ने बताया कि उन्होंने एक दुकान किराए पर ली थी। उस दुकान के मालिक की मौत हो जाने के बाद उस पर किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा खाली करवाने का दबाव बनाया जा रहा था। इसी बात से परेशान पीड़ित पुलिस अधीक्षक से शिकायत करने एसपी ऑफिस पहुंचे थे, जहां पुलिस अधीक्षक ने पूरे मामले की जांच कर कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं।
ये जन सुनवाई के दौरान दो दिव्यांग जो भाई बहन ये आए थे, इनके साथ किसी से इन्होंने पैसे लिए थे, तो पैसे इन्होंने दिए थे और अब वो व्यक्ति की डेथ हो गई और जिसकी दुकान के लिए दिए थे उसका कोई इशू था, तो मैंने रेफ़र कर दिया है संबंधित थाने को कि इसका निस्तारण कराया जाए। क्योंकि दोनों जो है मूवमेंट करने में थोड़ा असफल हो रहे थे, तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि हमें बाहर तक कोई छोड़ दे तो हम टेम्पो से घर चले जाएंगे। उसके लिए उनको हमने छुड़वा दिया। तो क्योंकि ये दिव्यांगजन के लिए सरकार की भी यही मंशा है कि उन
पीलीभीत विधानसभा बीसलपुर क्षेत्र के गांव पुरैना देवा नदी के पास गांव के लोगों ने मिलकर धरना प्रदर्शन किया। ग्रामीणों का आरोप है कि सेतु स्वीकृति जगह पर नहीं बन रहा, इसलिए सभी लोग मिलकर आंदोलन कर रहे हैं। बता दें कि जब पीडब्ल्यूडी मंत्री जितिन प्रसाद ने 5 अप्रैल को सेतु का शिलान्यास गुदरानपुर में किया, उस वक्त ग्रामीणों में बहुत आक्रोश देखने को मिला था, जिसके बाद ग्रामीणों ने 2-3 दिन प्रदर्शन करते हुए प्रशासन को चेतावनी दी थी कि अगर उनकी मांग को पूरा नहीं किया गया तो वह धरने पर बैठ जाएंगे और आंदोलन करते रहेंगे। ग्रामीणों की समस्या का समाधान नहीं हुआ, इसलिए उनका धरना प्रदर्शन जारी है। और इस खबर पर अधिक जानकारी के साथ हमारे संवाददाता अमित हमसे जुड़ चुके हैं। अमित, सेतु निर्माण की मांग को लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है, ग्रामीण आक्रोशित नजर आ रहे हैं, क्या कुछ पूरा मामला है?
जी, आपको बताते चलें कि ये जो सेतु निर्माण चल रहा है इसके लिए ग्रामीणों ने आज 12वें दिन तक इनका धरना प्रदर्शन जारी है। इनका आरोप यह है कि ये लोग बता रहे हैं कि जहां पर सेतु निर्माण होना था उसके 3 किलोमीटर दूर सेतु निर्माण किया जा रहा है। जहां पर इसका उद्घाटन किया गया है वहां पर नहीं निर्माण हो पा रहा है, जिसकी वजह से इन लोगों में ग्रामीण में आक्रोश देखने को मिला है। लगभग सेतु निर्माण के चारों ओर के गांव 10-15 गांव के लोग बराबर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। आज 12वां दिन चल रहा है और इनका समस्या का समाधान अभी तक नहीं किया गया है।
जी धन्यवाद अमित तमाम जानकारियों के लिए। हमीरपुर में हुई अजीबोगरीब शादी क्षेत्र में चर्चा का विषय बन गई है। एक युवक ने किन्नर की मांग में सिंदूर भरकर शादी रचाई है। दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़कर मिट्टी के खंबे के साथ फेरे लगाए। वहीं इस अनोखी शादी का वीडियो सोशल मीडिया पर हर तरफ जमकर वायरल हो गया है। ये मामला हमीरपुर जिले की राठ तहसील क्षेत्र के टोला खंगारन गांव का है। uttarpradesh की खबरों में अभी के लिए इतना ही। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए बने रहिए prime TV के साथ। नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।